इंदोर शहर के कमरा नेहरू प्राणी संग्राले में शेरो का कुन्बा बढ़ गया है शेर्णी मेगा ने रहीवा रात तीन शावकों को जन्म दिया इन में से दो शावक स्वस्त हैं जबकि एक की हालत नाजुक बताई जा रही थी शेर्णी मेगा और आकाश के जोड़े से जन्में तीन शावकों के बाद चिडिया घर में शेरो का कुन्बा एक बार फिर बढ़कर तेरा पर पहुँच गया था लेकिन अस्वस्त बच्चे को शेर्णी ने खा लिया जो की बेहद आश्चरे जनक है आठ साल पहले बिलासपूर से आई जोड़े ने अब तक 15 बच्चों को जन्म दिया है दरसल इंदोर चिडिया घर में मेगा शेर्णी ने तीन शावकों को जन्म दिया था लेकिन उसमें से एक शावक कमजोर था कमजोर शावक को उसी की मा मेगा द्वारा खा लिया गया डॉक्टर उत्तम यादव ने बताया कि शेर्णी मेगा ने तीन शावकों को जन्म दिया था एंदोर से ब्यूरो राके सचर के साथ सतीश शर्मा की रिपोर्ट का दो बच्चे जो की हल्दी है स्वस्त हैं उनके तो प्रापर केरिंग कर रहे थी लेकिन जो बच्चा वीप था उसको दो दिन बाद ही मदर ने इसको खा भी लिया था और इसकारान दो ही बच्चा में बच्चे यह जो खाने की प्रोत्ती होती एंवाल्स में यह जो वाइल देनिमर में उनका एक करेक्टर होता है वे चुकि जंगल पर बूंट सजा पर पर गेंचलता उसमें अपनी सेक्टी को ध्यान में रहते हैं नेचन उनको इसा सारी ची तो इस तरह की स्टेप्स लेती ही उसमें तो हमरे यह जिसको हम लोग टेक्टिकली बासारा पर केनाबुलिजम बनते हैं जब अपनी स्पीजिस को खा लेता है तो यह एक नेशनल एक नार्मल प्रोसेस है जो फिलाइन में बिली परिवार में और केनाइन में परिवार में कि लगडाउन में वैसे अगर बात की जाए तो हमारे इनमन्स के लिए काफी फिरोबल अद्मास्पेर है यहां का और लगडाउन के कारण जू बंध हने के कारण कोई-19 के पुटपर्ट के ताद जो बंध हो उसके ताद जो पब्लिक का फुटवाल जीरो होगा उससे पब सब्सक्राइब करने देते हैं ताद कि उनको बाद की जाए तो उसमें पाफी अच्छा रिष्पांस हमको देखने को बिला है तो यह और चुबी दूसरे भी जो चोटे-बूटे काम जो एंप्रोजरों के अंदर जहां लोगों को एंडिश्मेंट के करने देते हैं टाइम सब्सक्राइब करें और पास में लगें बेल आइकों करें तो यह और देख रहे हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगें बेल आइकों को दबाना बिल्कुल भी न भूलें